हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम करेंगे future perfect continuous tense. मैंने आपको प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में भी और पास्ट परफेक्ट continuous tense में भी बताया था कि परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस मीन्स परफेक्ट मतलब कुछ काम हो चुका है, कॉन्टिन्यूअस मतलब कुछ चल रहा है। जब हम प्रेजेंट की बात कर रहे थे, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस की, तो कुछ काम हो चुका था और कुछ प्रेजेंट में चल रहा होता है। लेकिन पास्ट की बात करें तो कुछ काम पास्ट में ही पूरा हो जाता है और पास्ट में ही चल रहा होता है, बट प्रेजेंट से पहले, प्रेजेंट टाइम से पहले खत्म हो चुका होता है। बट फ्यूचर में हम बात करते हैं कि उस समय ये काम हो रहा होगा कि मैं दो घंटे से पढ़ रही होंगी, कल मैं दो घंटे से पढ़ रही होंगी, कल फ्यूचर में दो घंटे से पढ़ रही होंगी, कुछ समय कुछ पीरियड में पढ़ चुकी होंगी और कुछ चलेगा, यानी कि दो घंटे वो काम चलेगा, कब? फ्यूचर में। तो इस तरह के सेंटेंसेस को हम future perfect continuous tense में इंक्लूड करते हैं। इसका जो सिंटेक्स है वो है subject plus will have been या शैल हैव बीन, ये इसमें हेल्पिंग वर्ब लगती है, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ ING plus object plus since या फॉर, जैसा कि हमने प्रेजेंट परफेक्ट continuous tense में भी किया था और पास्ट परफेक्ट continuous tense में भी किया था। For example, I shall have been working for two hours, मैं दो घंटे से काम कर रही होंगी। And this tense is used to indicate a continuing action that will be completed at some specified time in the future. कि एक स्पेसिफिक टाइम में फ्यूचर में वो काम हो रहा होगा। इसका जो टाइम सिग्नल है वो है जैसे by the end of, by the end of 2030, by the end of 2025, time signal दिया होगा। For example, by July 2022 I shall have working at this institution for 20 years, कि मैं जुलाई 2022 में यहाँ इस इंस्टीट्यूशन में 20 साल से काम कर रही होंगी।
कि मैं पहले से काम कर रही हूँ और फ्यूचर की बात कर रही हूँ, उस समय तक वो टाइम अभी आया नहीं है, वो टाइम आएगा। एक टाइम सिग्नल एक स्पेसिफिक दे दिया जाता है। तो इस तरह के सेंटेंसेस में आपको सिर्फ हेल्पिंग वर्ब का ध्यान रखना है जो कि डिफरेंट है प्रेजेंट और पास्ट से। और इस तरह के sentences मोस्टली एग्जाम में आ जाते हैं, बट spoken English में हम जनरल बातचीत में बहुत ही कम इस टेंस का यूज़ करते हैं। तो आप इस तरह के sentences की practice कीजिए। ये एक अफर्मेटिव सेंटेंस था। अगर आपने इसी का नेगेटिव सेंटेंस बनाना है तो शैल हैव नॉट बीन और will not have been use करेंगे। जैसे कि ये अफर्मेटिव है, I shall have been riding a bicycle for 2 hours by 6 PM. इसी का अगर मैं नेगेटिव बनाऊं, I shall not have been riding a bicycle for 2 hours by 6 PM. इसी का इंट्रोगेटिव बनाएंगे तो शैल पहले ले आएंगे, shall I have been riding a bicycle for 2 hours question mark. इसी का अगर आपने डबल इंट्रोगेटिव बनाना है डब्ल्यू एच फैमिली से, when shall I have been riding a bicycle, तो इस तरह के sentences आप आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो समझ में आई तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। Thank you so much.